जय हो पवन पुत्र हनुमान जी की जय हो, सालासर बालाजी की जय हो, मेहंदीपुर बालाजी महाराज की। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, आने वाले 24 घंटे में आपके जीवन का सुख दुख दाना पानी सब छूट जाएगा, क्योंकि शनिदेव आपके कर्मों का हिसाब करेंगे और जब आपके कर्म बाहर आएंगे तो उन्हें सुनकर आपका भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। भगवान शनिदेव को कर्मों का देवता माना गया है। अब मित्रों, आपके कर्मों का जो हिसाब होगा उसे आप बड़े ही ध्यान से सुने। ऐसी वीडियो का निर्माण बार बार बिल्कुल भी नहीं होता है। आज अगर मेरी एक भी बात गलत साबित हुई तो मैं भविष्यवाणी करना छोड़ दूंगा। आपके जीवन का सारा कच्चा चिट्ठा खुलेगा। दोस्तों, अपनी जिंदगी संवारना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। तो मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी मां से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जिस तरह से घर निर्माण में एक एक ईंट का महत्व होता है, वैसे ही चरित्र निर्माण में भी एक एक विचार का महत्व होता है। इसीलिए अपने विचारों को शुद्ध बनाइए, क्योंकि आपके शुद्ध विचार ही आपके एक अच्छे चरित्र का निर्माण करेंगे। अर्थात मित्रों, जब आपके विचारों में शुद्धता होगी तो जीवन में भी सकारात्मकता और शुद्धता अलग ही झलकेगी। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों, ध्यान से सुनिएगा कि यह जो समय है, यह समय आपके लिए आपके जीवन में बहुत से परिवर्तन लेकर आ रहा है। मित्रों, पेट से संबंधित उतार चढ़ाव आपको नजर आएंगे, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि समय के अनुसार सब कुछ पहले की तरह हो जाएगा। वहीं आपको बता दें कि आपके द्वारा बनाई गई योजना की वजह से खर्चों पर नियंत्रण करना संभव है, तो दोपहर के बाद आनंद देने वाली घटनाएं आपके साथ घट सकती हैं, जिससे आपका माहौल भी अच्छा रहेगा और आपका मन भी थोड़ा सा बहल जाएगा। करियर से संबंधित बड़े लक्ष्य हासिल करने के लिए योग्य लोगों से आपका संपर्क बढ़ाना होगा। तभी मित्रों, आपको करियर से संबंधित बहुत से विचार अपने आप उत्पन्न होंगे और रिलेशनशिप से संबंधित उतार चढ़ाव के बारे में बिल्कुल भी सोच विचार इस वक्त ना करें। मित्रों, पेट दर्द और एसिडिटी की समस्या आपको रह सकती है। वहीं आपको बता दें कि अपनी आत्मविश्वास बनाए रखें और परिस्थिति पर पूरा नियंत्रण रखें।
मित्रों, आपको बता दें कि बेकार की ज्यादा पर ज्यादा वक्त बर्बाद न करें। जिन बातों की वजह से स्पीकर वन जीरो थ्री पे पार आपके मन में लालच है, उनसे दूर ही रहना होगा, क्योंकि लालच बहुत बुरी बला है। लालच अच्छे अच्छे को ले डूबता है। कुछ समय एकांत में बिताने की आपको कोशिश करनी होगी और पुराने काम जो अधूरे हैं उनको आगे बढ़ाने का स्रोत भी आपको प्राप्त होने वाला है। वहीं मित्रों, पार्टनर की तरफ से भी आपको पूरा सहयोग मिलता हुआ नजर आ रहा है। पार्टनर आपके जीवन को बेहतरीन बनाने के लिए एक से बढ़कर एक प्रयत्न करते रहेंगे। वहीं आपके लिए यह समय लाभदायक भी रह सकता है। कई सारी बातों में संतुलन बनाए रखने की वजह से तकलीफ भी कम हो सकती है और जिस तरह आप काम कर रहे हैं उसमें सतर्कता रखें, क्योंकि आप केवल कार्य करते जा रहे हैं, आप उसके आगे पीछे का और दाएं बाएं का बिल्कुल नहीं सोच रहे हैं। मित्रों, खुद के लिए रखे सकारात्मक विचार आपको जीवन में आगे लेकर जाएंगे और मित्र की मदद से आपको मदद से कोई बड़ा अवसर भी प्राप्त हो सकता है। जी हां, आपको बता दें कि रिलेशनशिप से संबंधित निर्णय लेते समय जो दुविधा है उस पर ठीक से सोच विचार करना होगा, तभी अंतिम निर्णय तक आप पहुंच पाएंगे और सेहत से संबंधित किसी भी बात को बिल्कुल भी नजरअंदाज न करें। वहीं आपको बता दें कि अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाने के लिए जो अवसर आपको प्राप्त हो रहे हैं उनको पूरी तरह से उपयोग करें। जी हां मित्रों, क्योंकि आर्थिक पक्ष जो होता है वह इंसान के जीवन में बहुत मायने रखता है। अर्थात कहते हैं कि जब आपके पास पैसा होता है तभी लोग आपको पूछते हैं। मित्रों, अभी का समय आपके पक्ष में है, साथ में अनेक प्रकार की उपलब्धियां भी आपके लिए लेकर आ रहा है और आपको प्राप्त भी हो रही है, तो व्यक्तिगत जीवन में भी आपके सुधार हो सकता है और किसी भी बात की चिंता से बचें। आपको बता दें कि करियर संबंधित अपेक्षित बदलाव आपके जीवन में होंगे। अपने कार्य क्षेत्र में पारंगत लोगों के साथ समय बिताने का मौका आपको मिलेगा और रिलेशनशिप को बेहतरीन बनाने के लिए धीरे धीरे ही सही, लेकिन प्रयत्न करने होंगे। और प्रयत्न यदि आप नहीं कर रहे हैं तो आज ही से शुरू कर दीजिए, क्योंकि बेहतरीन रिलेशनशिप जो है आपके जीवन का एक अभिन्न अंग है। पेट से संबंधित तकलीफ हो सकती है, तो योगाभ्यास को अपने जीवन शैली का अंग जरूर बनाएं, क्योंकि योग जो है अच्छी अच्छी बीमारियों को मात देने का काम करता है। वहीं आपको बता दें मित्रों कि रिलेशनशिप में नई शुरुआत होती हुई नजर आएगी। जिन बातों की वजह से अभी आपको निराशा महसूस हो रही थी, अर्थात उनमें कुछ सकारात्मक बदलाव नहीं दिख रहा था, तो अब आप देखेंगे कि समय के साथ सकारात्मक बदलाव भी दिखेगा और निराशा भी मिटने लगेगी।
अचानक से प्राप्त हुए अवसर आपको डरा सकते हैं, लेकिन अपनी भावनाओं पर नियंत्रण बनाए रखें। इस नई शुरुआत को खुले दिल से अपनाने की कोशिश करें और आपके काम की वजह से आपको प्रशंसा प्राप्त होगी, लेकिन आर्थिक फायदा भी प्राप्त होगा और इस बात पर ध्यान रखना होगा। मित्रों, पार्टनर के मन में आपके लिए सकारात्मकता बढ़ने लगेगी और अपच की समस्या आपको हो सकती है। समय के अंतराल में आपको एक विशेष बात का ध्यान रखनी है कि लोगों ने आपके लिए रखी अपेक्षाओं का बोझ कम होने लगेगा। अर्थात जिन लोगों ने आपसे जो अपेक्षाएं रखी थीं, वह अपेक्षाएं वे वापस लेने वाले हैं। आप खुद की भावनाओं पर अधिक ध्यान दे पाएंगे और खुद को बेहतरीन बनाने के लिए आपको सीमित विचारों से बाहर निकलकर नए नजरिए को अपनाने की आवश्यकता होगी, क्योंकि मित्रों, आपका सीमित वातावरण ही आपको केवल वहीं तक रहने दे रहा है जहां तक आप पहुंचे हैं। अब आपको अपना नजरिया बदलने की बहुत आवश्यकता है। आपको बता दें कि किसी भी प्रकार की भावनात्मक तकलीफ को नजरअंदाज न करें और काम से संबंधित बातों में मन न लगने के कारण आपको बेचैनी महसूस हो सकती है, लेकिन काम से संबंधित कोई भी नुकसान आपको नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है और पार्टनर के साथ हो रहे विवादों को दूर करके आप रिश्तों को नए से शुरू करने की कोशिश करेंगे। अर्थात जो विवाद वाले रिश्ते थे वह रिश्ते मिटेंगे। वहीं आपको बता दें मित्रों कि यह जो समय रहेगा, इस समय के अंतराल में केवल अपने ख्यालों में ही रहने के कारण आपको परिस्थिति से संबंधित सच्चाई का पता लगा पाना कठिन लग सकता है। इसीलिए ख्याली दुनिया से बाहर निकलिए और वास्तविकता की जिंदगी में आइए। किसी भी व्यक्ति की मदद करने से पहले उनकी आपके प्रति क्या भावना है, यह जानने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि कभी-कभी आप बिना सोचे समझे हर किसी व्यक्ति की मदद करते हैं और फिर अंत में वही व्यक्ति आपको धोखा देता है। आपकी भावनाएं आप पर अधिक हावी होंगी, जिसके कारण हर एक बात से संबंधित जरूरत से अधिक विचार किया जाएगा, जो नई तकलीफें तो उन्हें उत्पन्न ना कर सकता है। जो मित्रों आपको बता दें कि काम से संबंधित बातों में अचानक से बदलाव आने के कारण आपके द्वारा बनाई गई योजना में भी बदलाव लाने की आवश्यकता होगी। पार्टनर की मानसिक स्थिति ठीक न होने के कारण आपको भी बेचैनी महसूस हो सकती है, लेकिन पार्टनर का यह रवैया आपके लिए आखिरी क्यों बन रहा है, इस बात की जानकारी आपको होनी चाहिए। मित्रों, आंखों से संबंधित इंफेक्शन बढ़ सकता है और आपके अंदर काम करने की क्षमता होने के बावजूद भी लोगों द्वारा बोली गई बातों के कारण आपको कम आत्मविश्वास महसूस होगा, जिसे फिर से प्राप्त करने के लिए आपको अधिक प्रयास करने की आवश्यकता है। और पैसों से संबंधित लिया हुआ गलत निर्णय घर की आर्थिक परिस्थिति पर परिणाम दिखा सकता है।
वहीं मित्रों, व्यापार से संबंधित बड़े लोन लेने की अभी आवश्यकता नहीं है। जो आपको स्रोत उपलब्ध है उनसे ही काम चलाएं। यदि परिवर्तन लाने की सोच भी रहे हैं तो अच्छे से सोच विचार करने के बाद ही आप उन परिवर्तनों को लेकर आएं, वरना बिना सोचे समझे आप अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारने जैसा काम करेंगे। परिवार से संबंधित बातों में आपके और पार्टनर के बीच मतभेद होंगे, लेकिन इसका असर आपके रिलेशनशिप पर बिल्कुल भी नहीं होगा। इस बात को हम आपको पहले ही बता रहे हैं। पैसों से संबंधित तकलीफ को दूर करने के लिए फिजियोथेरेपी और व्यायाम के द्वारा आपको राहत मिल सकती है। वहीं मित्रों, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा कि यदि आप नए व्यापार की शुरुआत करना चाह रहे हैं तो वह शुरुआत बिल्कुल निचले सिरे से करें, अर्थात जीरो से करें, क्योंकि अगर आप जीरो से करेंगे तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। वहीं आपको बता दें कि परिवार से संबंधित बातों में आपके और पार्टनर के बीच जो मतभेद महसूस होंगे, उन मतभेदों को अपने काम पर ज्यादा हावी न होने दें। खुद की अंदर की खामियों को अपनाकर आप उनको ठीक करने की कोशिश अधिक करेंगे, जिसकी वजह से आपकी प्रगति में बाधा डालने वाली आदतों को दूर करना आपके लिए संभव हो सकता है। काम पर अधिक से अधिक ध्यान देकर आगे बढ़ने की कोशिश करें और परिवार से संबंधित थोड़ी चिंता आपको सताएगी, लेकिन वस्तु स्थिति में चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है। आपको बता दें कि कभी-कभी ज्यादा चिंता करना आपकी मनोस्थिति यानी कि मानसिक स्थिति को बिगाड़ सकती है। काम से संबंधित हुई गलतियों को सुधारने का अवसर आपको फिर से प्राप्त हो रहा है, इसे खोने न दें। रिलेशनशिप से संबंधित निर्णय लेते समय खुद का अवसर आपको फिर से अपेक्षाओं को महत्व देकर ही आगे बढ़ना होगा। थकान और आलस आपको महसूस होगा। आपको जीवन में फिलहाल बड़ी खुशियां भले ही प्राप्त ना हो, लेकिन हर एक बार में स्थिरता नजर आएगी। हर छोटी छोटी खुशियां आपको ढूंढनी होगी जो कि आपके आसपास ही है। गृह युद्ध की भावना को बढ़ाने की कोशिश बिल्कुल न करें, अर्थात जिसके द्वारा सकारात्मक दृष्टिकोण आप पर बना रहेगा और आप प्रयत्न भी जारी रखेंगे। युवाओं के लिए यह समय मिश्रित फलदायक भी रहने वाला है, अर्थात चारों तरफ से आपके लिए जीवन में नए उन्नति के मार्ग खुलेंगे। पार्टनर के साथ मिलने के कारण आपके अंदर की इनसिक्योरिटी कम होने लगेगी और मित्रों के साथ वक्त बिताने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी, जिसकी वजह से आपको आनंद और मित्र परिवार के अधिक करीब महसूस होगा। मित्रों, आपको बता दें कि यह जो समय रहेगा, इस समय के अंतराल में बहुत सी उपलब्धियां हाथ लगेगी तो बहुत सी उपलब्धियां हाथ से फिसलती हुई भी नजर आएगी। अपच की समस्या आपको हो सकती है, तो आपको करना क्या है? अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखना है, विशेष नियंत्रण रखना है और सलाह माने तो सुपाच्य ही भोजन करें। वहीं बेचैनी और चिद्दा चिद्दापन दूर करने की कोशिश करें।
थोड़ा समय खुली हवा में बिताने की कोशिश करें और कोशिश करने में और शरीर को आराम देने के लिए भी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करें। अर्थात मित्रों, समय शरीर इन दोनों का आपको सदुपयोग करना चाहिए। यदि इस समय आपके पास है तो आप उसे अच्छे काम में लगाइए, लेकिन दूसरी तरफ अपने शरीर का भी ध्यान रखें, क्योंकि यह भी भगवान की अमूल्य then है। आगे दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि कुछ चमत्कारी उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं। आर्थिक और मानसिक परेशानी को दूर करने के लिए नींबू के टोटके बेहद कारगर साबित होते हैं। वैदिक ज्योतिष में नींबू का संबंध शुक्र और चंद्रमा से माना गया है। नींबू के खट्टे होने का संबंध शुक्र से है और जलीय होने का संबंध चंद्रमा से माना गया है। ऐसे में नींबू के इन उपायों से न सिर्फ परेशानियों को दूर करेंगे, बल्कि कुंडली में शुक्र और चंद्रमा की स्थिति भी मजबूत होगी। तंत्र शास्त्र में बताया गया है कि नींबू इन आसान टोटकों से धन, पारिवारिक, करियर आदि समस्याओं से मुक्ति मिलती है। आइए जानते हैं नींबू के इन आसान टोटकों के बारे में। कई बार मेहनत करने के बाद भी वह सफलता नहीं मिलती जिसके हकदार होते हैं। इसके लिए तंत्र शास्त्र में नींबू का यह टोटका आपकी मदद कर सकता है। इसके लिए आप हनुमान मंदिर में एक नींबू और चार लौंग लेकर जाएं। मंदिर में हनुमान जी के सामने नींबू में चारों लौंग को लगा दें। इसके बाद सुंदरकांड और हनुमान चालीसा का पाठ करें। फिर हनुमान जी से प्रार्थना करें और लौंग लगे नींबू को अपने साथ ले जाएं और कार्य प्रारंभ कर दें। काम पूरा हो जाने के बाद लौंग लगे नींबू को बहते जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से आपके अटके कार्यों में गति आएगी और सफलता की संभावनाएं भी बढ़ जाएंगी। अपने किसी नजदीकी संबंधित को कोई दुखद समाचार मिलने से कुछ मन व्यथित रहेगा और आपको ध्यान रखना है कि व्यवसाय संबंधित नया ऑर्डर या डील फाइनल हो सकती है। आपको बस अपने कार्य प्रणाली और व्यवस्था को अधिक बेहतर बनाए रखना है और बनाने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोग अपने काम में लापरवाही की वजह से परेशानी में पड़ सकते हैं और दाम्पत्य जीवन में उचित सामंजस्य बना रहेगा, लेकिन प्रेम संबंधों में गलत फहमियां ना उपजने दें। मित्रों, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन ब्लड प्रेशर और डायबिटीज संबंधित नियमित जांच करवाना बहुत जरूरी है। इसी के साथ कुछ समय से चल रहे तनाव से निकलने के लिए अपनी रूटीन भरी दिनचर्या से हटकर कुछ नया सीखने का प्रयास करें तथा खुद को सकारात्मक गतिविधियों में व्यस्त करेंगे। सामाजिक गतिविधियों में भी किसी गंभीर विषय पर चर्चा रहेगी और आपकी सुझाव को प्राथमिकता भी मिलेगी। मित्रों, इस समय सहज और शांत चित्त बने रहें। किसी भी प्रकार का जोखिम लेने से परहेज करें, क्योंकि इसका नकारात्मक प्रभाव आपकी कार्यक्षमता पर भी पड़ सकता है। किसी अशुभ समाचार को सुनकर आपकी मनोस्थिति को विचलित न होने दें। धैर्य रखें। मार्केटिंग संबंधित जानकारियों को और अधिक हासिल करने की जरूरत।
वर्तमान परिस्थिति की वजह से कार्य प्रणाली में भी बदलाव होगा और मशीनरी आदि से संबंधित व्यवसाय में सुधार लाने के लिए कुछ खर्चे भी कर सकते हैं। मित्रों मित्रों, जिन बातों की वजह से व्यर्थ में भागदौड़ डीएच हो रही है, उन बातों से बचें, क्योंकि कोई भी मतलब आपके हाथ नहीं आने वाला है। काम से संबंधित डेडलाइन छूटने की वजह से आपको तनाव हो सकता है, लेकिन वरिष्ठों के साथ ठीक से बातचीत करने की वजह से आपका नुकसान नहीं होगा। आप अपने जीवन साथी से सलाह मशवरा करेंगे और आप अपनी समस्याओं को लेकर अपने भाइयों से भी मदद मांग सकते हैं, तो भाइयों का भी आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। जैसा आप चाहते हैं भाई भी वैसा ही सहयोग आपको करेंगे और आपके लिए यह समय जो है उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। व्यापार कर रहे लोगों को जोखिम उठाने से बचना बेहतर रहेगा या उन्हें अपने व्यवहार की मधुरता को बनाए रखना होगा, तभी वह किसी से अपना काम निकलवाने में कामयाब रहेंगे। अर्थात मित्रों, आपको ज्यादा जोखिम नहीं बरतना है और ना ही उठाना है। आपको अपने व्यवहार को मधुर बनाए रखना है, तभी लोग आपसे आसानी से जुड़ पाएंगे और अपने कार्यों में आपका साथ दे पाएंगे। आपको किसी संकटग्रस्त व्यक्ति की मदद करनी पड़ सकती है, लेकिन उसमें आपको अपनी आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर मदद करना ही बेहतर रहेगा, नहीं तो बाद में आपको अपनी आर्थिक स्थिति के लिए परेशान होना पड़ सकता है। और मित्रों, जितनी आपकी क्षमता हो उतनी ही मदद आप कीजिएगा। मित्रों, आप अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करने में भी समय व्यतीत करेंगे और आप अपनी बुद्धि का प्रयोग करके काफी कुछ पा सकते हैं, लेकिन यदि ऐसा नहीं किया तो आपका वह धन और समय दोनों ही डूब सकते हैं। इसलिए थोड़ी सी सावधानी रखिएगा और अपनी बुद्धि का विशेष प्रयोग कीजिएगा। वही मित्रों, जिसकी प्रतीक्षा आप लंबे समय से कर रहे थे, वह पल आने ही वाला है। आपके व्यापार की कोई खास डील फाइनल होने ही वाली है। फिर भी मित्रों, आप अपने मित्रों के साथ कहीं बाहर घूमने का प्लान बना सकते हैं, तो जिसमें आपको अपने पिताजी से सलाह मशविरा करके जाना बेहतर रहेगा। तो मित्रों मित्रों इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि आपका विनिर्मित स्वभाव हर लोगों के द्वारा सराहा जाएगा। जितना ज्यादा हो सके अपने स्वभाव में विनम्रता बरतिए और सबसे अच्छे से पेश आना आपके लिए जरूरी होगा। कई लोग आपकी खासी तारीफ कर सकते हैं। मित्रों और धन की आवाजाही पूरे समय होती रहेगी। तो मित्रों, बता देते हैं कि धन से संबंधित कोई भी तनाव लेने की आपको इस वक्त जरूरत नहीं है, क्योंकि आर्थिक स्थिति बहुत बेहतरीन रहेगी और मित्रों, आप बचत करने में भी सक्षम हो पाएंगे। आपका जीवन साथी आपको बचत करने में बहुत सहयोग करेगा, लेकिन आपको मित्रों कहां कहां पर मन मारने की भी बहुत जरूरत है, क्योंकि यदि आप मन मारना नहीं सीखें तो इस वजह से पैसा अत्यधिक खर्च भी हो सकता है।
आपके दोस्त आपको ऐसे वक्त पर दगा दे सकते हैं जब आपको उनकी सबसे ज्यादा जरूरत हो। इसलिए मित्रों कहते हैं कि धोखा भी एक जीवन का सबब होता है। यह हमें उस जगह पर मिलता है जहां से हम बिल्कुल भी इसकी अपेक्षा नहीं रखते हैं। मोहब्बत की टीस आपको रात में सोने नहीं देगी। अब मित्रों, यदि कोई व्यक्ति आपसे लगाव ही नहीं रखता है और जुद्धना ही नहीं चाहता है तो बेहतर है कि जबरदस्ती के रिश्तों का निर्माण न करें। लंबित व्यावसायिक योजनाएं बहुत ही जल्द शुरू होंगी, जिसकी वजह से जीवन में सकारात्मकता भी आएगी और मित्रों लाभ भी मिलेगा। यदि आप दीर्घावधि के लिए निवेश करना चाहते हैं तो इस समय मित्रों यह योजना टाल दें, क्योंकि आपको कोई लाभ होने की योजना नहीं बन रही है। ऐसी कोई योजना आपके हाथ भी नहीं लग रही है। आपका खाली समय या तो इधर-उधर की बातों को करने में बर्बाद होगा या फिर मोबाइल पर या टीवी देखकर तो बता देते हैं कि समय का सदुपयोग करें, क्योंकि वक्त अगर एक बार गया तो लौट कर नहीं आएगा। मित्रों, इससे आपके जीवन साथी को आपसे खिन्नता भी होगी, क्योंकि आप उनसे बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाएंगे। हर कोई व्यक्ति आज के युग में समय के लिए लड़ रहा है और आपके पास समय है, फिर भी आप मित्रों बेकार में फिजूल में खर्च कर रहे हैं। बता देते हैं कि अपने जीवन साथी को सरप्राइज देते रहे, नहीं तो वह खुद को आपके जीवन में महत्वहीन समझ सकता है। मित्रों, गरीब कन्याओं में खीर बांटने से पारिवारिक सुख बढ़ेगा। यदि आपके परिवार में हद से ज्यादा दुख तकलीफ रहते हैं, आपस में नहीं बनती है, तो जरूरी नहीं है कि गरीब कन्याओं में खीर बांटें। आप कुछ भी बांट सकते हैं। मित्रों, बस दान पुण्य की परंपरा चलती रहनी चाहिए। बाहरी गतिविधियां आपके लिए फायदेमंद रहेगी, लेकिन अंदरूनी गतिविधियों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। ऐसा नहीं है क्योंकि मित्रों बाहरी गतिविधियां आपके लालच को बढ़ाएगी और अंदरूनी गतिविधियां आपकी मेहनत करने की लालच को बढ़ाएगी। किलेबंदी वाली जीवन शैली में बंधे रहना और हमेशा अपनी सुरक्षा की चिंता करना आपके लिए शारीरिक और मानसिक दोनों विकास को रोक देंगे। मित्रों, इसलिए जीवन में किसी से बंधे रहना कभी भी मत, क्योंकि मित्रों बंधे रहने से हम क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ पाते हैं, अच्छे से कार्य नहीं कर पाते हैं। ये आदत आपको चिड़चिड़ा और बेचैन इंसान बना सकती है। आर्थिक रूप से आप काफी मजबूत नजर आएंगे मित्रों, क्योंकि आर्थिक रूप से इस वक्त जो परिस्थितियां निर्माण हो रही है वह बहुत ही ज्यादा बेहतरीन बनी हुई है। मित्रों, आप कहीं से भी पैसा निकालने में सक्षम रहेंगे। ग्रह नक्षत्रों की चाल से आपके लिए धन कमाने के कई मौके बनेंगे। अगर आपने अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिश करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुंचाएंगे। इसलिए मित्रों, जीवन में यदि कोई भी फैसला या कोई भी निर्णय लेना ही तो अपने दम पर लेना, किसी के ऊपर किसी भी प्रकार की जिम्मेदारी थोपना सही नहीं है। बता देते हैं कि मित्रों, हालात का सामना धैर्य से करना ही अच्छे परिणाम दे सकता है।
जीवन में जो भी हालात इस वक्त बन रहे हैं, उन हालातों का निर्माण सही से करें। और इस बात का भी ध्यान रखिएगा मित्रों कि शाम के वक्त आप किसी करीबी के घर वक्त बिताने जा सकते हैं, लेकिन इस दौरान आपको उनकी कोई बात बुरी लग सकती है, तो अपने बोलचाल के लहजे में थोड़ा सा सुधार लेकर आएं, क्योंकि इंसान की पहचान उसकी वाणी और उसके व्यवहार से ही होती है। और जब ये दोनों स्वच्छ एवं निर्मल रहेंगे तो आज का दिन आपके लिए लेन देन से संबंधित मामलों में सावधानी बरतने के लिए रहेगा। विद्यार्थियों का उच्च शिक्षा पर पूरा जोर रहेगा और संतान पक्ष की ओर से आपको कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आपको जल्दबाजी में काम करने से बचना होगा। भावनात्मक मामले में आप बेहतर बनेंगे। आप अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुण्य के कार्य में भी लगाएंगे, जिससे आपकी छवि और निखरेगी। परिवार में आज किसी सदस्य को आपकी कोई बात बुरी लग सकती है, इसलिए बहुत ही तोल मोल कर बोले। यदि आपने संतान से कोई वादा किया था तो आपको उसे पूरा करना होगा। आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है। आपकी किसी डील को फाइनल करने के लिए यदि आप लंबे समय से प्रयास कर रहे थे तो वह फाइनल हो सकती है। आपको बड़ों का सहयोग और सानिध्य भरपूर मात्रा में मिलेगा, लेकिन आप किसी काम को लेकर अपनी मनमर्जी ना चलाएं और पारिवारिक मामलों में आप सोच समझ से कोई फैसला लें। आपके घर किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है। जीवन साथी की सेहत में कुछ गिरावट आ सकती है, इसलिए आप सावधानी बरतें। जरूरी कामों को आपको धैर्य रखकर निपटना होगा। आज का दिन आपके लिए आलस्य को त्याग कर आगे बढ़ने के लिए रहेगा, तभी आप अपने कामों को समय से कर पाएंगे। बंधुत्व की भावना आपके मन में बनी रहेगी। आप महत्वपूर्ण जानकारी भी आसानी से जुटा पाएंगे और कार्य क्षेत्र में भी आप कुछ नए लोगों को शामिल कर सकते हैं, लेकिन आप अपने कामों में जिम्मेदारी दिखाएं, उनमें डील ना बरतें, नहीं तो आपको कोई नुकसान होने की संभावना है। आप जन कल्याण के कार्य से जुड़कर आप नाम कमाएंगे और आपका कोई विरोधी आपको परेशान कर सकता है। संतान की तरक्की में यदि कुछ बाधा आ रही थी तो वह भी दूर होगी। आज का दिन आपके लिए सुख समृद्धि बढ़ाने वाला रहेगा। आपको कारोबार में तेजी देखने को मिलेगी और संतान के संस्कारों और परंपराओं को बल मिलेगा। आपके मन में प्रेम और सहयोग की भावना बनी रहेगी। आप रक्त संबंधी रिश्तों को जोड़ने में कामयाब रहेंगे। आपके घर किसी भव्य आयोजन के होने से माहौल खुशनुमा रहेगा। सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे लोगों को अपनी मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़नी है, तभी उन्हें कोई अच्छा मुकाम हासिल हो सकता है। आपको अपने किसी मित्र की चिंता सता सकती है।